हेलो फ्रेंड्स, ये है आपका प्रियांश और इस वीडियो में हम लेके आए हैं यूपी पीसीएस की आंसर की। देखो आज जो पेपर हुआ है वो हुआ है यूपी पीसीएस का, ठीक है, और इसी की आंसर की हमने बनाने की कोशिश करी है। ऑथेंटिक ही समझिए, इसमें कुछ आपको रॉन्ग नहीं मिलेगा, बड़ी इससे पहले एक रिसर्च करके ये आंसर की लाई गई है। ओके, जो लोग देखो यूपी पीसीएस का जिन्होंने एग्जाम दिया है वो लोग तो देखो इसको देखेंगे ही, साथ में जो अदर स्टेट वाले लोग हैं वो भी इसको ज़रूर से देखें। देखो वो इसलिए देखें क्योंकि यहाँ से क्या होता है कि इसमें 150 टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो 150 है। इन्हीं में से जो है कुछ क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो जाते हैं कई सारे एग्जाम्स में। देखो यहाँ से भी थोड़े दिन पहले जो अगस्त 2018 है उसमें राजस्थान स्टेट पीसीएस का एग्जाम हुआ था और उसी में से यहाँ पे पाँच क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट रिपीट हुए हैं। यहाँ से पाँच क्वेश्चन बड़े मतलब कि एक रोल होता है फाइव क्वेश्चन का कि बिना किसी आप स्पेशल कुछ तैयारी की अगर पाँच क्वेश्चन ऐसे सॉल्व हो जाते हैं तो बड़ी अच्छी बात होती है। यूपीएससी की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको भी ये क्वेश्चन पेपर देखना चाहिए और उनको एक अटैम्प्ट लगाना चाहिए कि यार मेरे कितने क्वेश्चन ठीक होते हैं। ठीक है, आपको पता तो चलता है ना कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं एंड आप कहाँ स्टैंड करते हैं। तो एनी वन, आप कोई भी हो जो भी, बस इसको ज़रूर से देखें ताकि आपको एक थोड़ा सा फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। वेल स्टार्ट, फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि 14 जून से 15 जुलाई 2018 तक रूस में आयोजित फीफा विश्व कप में कुल कितनी टीमें थी? तो बड़ा ही मतलब फैक्चुअल क्वेश्चन है, 32 इसका राइट आंसर है, 32 टीमें थी। प्रधानमंत्री मोदी ने 11 मई 2018 को रामायण सर्किट की शुरुआत कहाँ से करी है? इसका भी बड़ा इजी आंसर है, नेपाल। ठीक है, उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल एक्सप्रेस मार्ग में से निम्न कहाँ किस नगर से नहीं गुजरेगा? तो ये ज्योग्राफी का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर है वो है बस्ती से नहीं गुजरेगा। ठीक है, फैजाबाद से गुजरता है, आजमगढ़ से गुजरता है, मऊ से गुजरता है और बस्ती से नहीं गुजरता, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? बस्ती। ओके, आगे बढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। According to United Nation e government index 2018 India rank at which palace की इसमें इंडिया की रैंक पूछिए तो इंडिया की रैंक थी वो थी 96। ठीक है ना, किसमें जो ई गवर्नमेंट सूचकांक है उसमें इंडिया की रैंक यहाँ पे पूछी है। Which of the following state was in the news of the outbreak of the Nipah virus. Nipah virus के बारे में देखो काफ़ी सारी चर्चा में आ रहा था निपा वायरस, निपा वायरस सभी को पता है कि ये कहाँ पे था, केरल में निपा वायरस का प्रभाव फैला था। ओके, उसके बाद में केरल में बाढ़ आ जाती है तो फ्लड भी आ जाता है, तो बड़ा केरल को जो है दो दो एक तरह से भुगतने पड़ते हैं ये डिजास्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय जून 2018 में प्रकाश जावड़ेकर द्वारा किस नगर में राष्ट्र को समर्पित किया गया है? डिजिटल लाइब्रेरी थी वो कहाँ पे बनाई गई थी? दिल्ली में बनाई गई थी। Okay, next question, seventh question जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एट्थ क्वेश्चन, फिफ्टीन जो प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी 2019 में किस शहर में आयोजित किया जाएगा? जो प्रवासी भारतीय दिवस है वो आप मेरे को क्वेश्चन में ये बताइए कि वो मनाया कब जाता है। ठीक है ना, आप मेरे को क्या बताएंगे, मनाया कब जाता है, और ये जो होगा वो आयोजित होगा वाराणसी में। ठीक है, राइट आंसर क्या है, वाराणसी। लेकिन आप मेरे को ये भी बताएं कि किस दिन मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 जुलाई 2018 तीन, धान का प्रति कुंतलन न्यूनतम समर्पित मूल्य एमएसपी 2018-19 के लिए दौरान कितना है? देखो करंट का क्वेश्चन है और एमएसपी के बारे में जो रेट्स बढ़ाई गई थी तो वहाँ से लग भी रहा था कि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए। और राइट क्वेश्चन क्या है? 1750 is the right answer. निम्नलिखित में से किसने जुलाई 2018 में पाकिस्तान का संसदीय चुनाव जीता और प्रधानमंत्री बना? बड़ा इजी क्वेश्चन है, इमरान खान, ठीक है ना। इसमें कुछ भी आपको सोचने की भी जरूरत नहीं है कुछ special. Imran Khan is the right answer. Next question क्या है देखो, निम्नलिखित में से किस 2018 मैग्सेसे पुरस्कार किसने जीता है? तो भरत वाटवानी है, जीता है इन्होंने भी, सोनम वांगचुक है, इन्होंने भी जीता है, दोनों का ही नाम आया था रमन मैग्सेसे। सोनम वांगचुक तो देखो आप इनको तो जानते भी होंगे, इनको इसलिए जानते हो क्योंकि थ्री इडियट जो मूवी थी वो जो करेक्टर आमिर खान था वो इन्हीं से इंस्पिरेशन था। बहुत आर राइट है, ठीक है। दसवां ब्रिक्स सम्मेलन जो है वो कहाँ होने वाला है, कहाँ हुआ था 2018 में? दक्षिणी Africa is the right answer. इसके बाद में निम्नलिखित में से कौन सा शुक्ल यजुर्वेद संहिता है? तो इसका आंसर वो है तैतरीय, ठीक है ना, तैतरीय इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन क्वेश्चन है, देखो आ, ये जरूर क्वेश्चन बहुत अच्छा वाला क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा होने चाहिए थे लेकिन बहुत कम इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए। निम्नलिखित में से दिए गए दो कथन है, इसमें से आपको राइट आपको इनको कनेक्शन करना है कि एक तो कथन ए है और उसके बाद में आर है और ये एक दूसरे से व्याख्या करते हैं नहीं करते हैं बताना। भारत पर तुर्की आक्रमण सफल हुए, बिल्कुल सही बात है, भारत पर तुर्की आक्रमण हुए थे वो सफल ही हुए थे। उत्तर भारत में राजनीतिक एकता नहीं थी, ये भी बात सही है कि उस टाइम पे जो नॉर्थ इंडिया था हमारा उसमें कई सारे जो है वो राज्य शासन करते थे, राजा शासन करते थे और उनमें क्या थी, एकता भी नहीं थी, और यही कारण हुआ कि तुर-, तुर्की जो आक्रमण है वो सफल हुए हैं, ठीक है। तो स्टेटमेंट ए के सही हो जाएगा कि कथन भी सही है, कारण भी सही है और इसकी सही व्याख्या भी करता है, तो ये सारी चीज़ें सही है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, फिफ्टीन क्वेश्चन। तो देखो फिफ्टीन क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, फिफ्टीन क्वेश्चन में कुछ मंदिर दिए हैं और आपको पूछा कि इनमें से कौन सा पहले बना था कौन सा बाद में बना था, तो इसके बारे में हमको बताना है, ठीक है। देखो राइट आंसर इसमें अगर आप एक भी पकड़ लेते हैं तो इसका आंसर निकाल पाते हैं। सब पैगोडा है जो सबसे पहले था, इनमें से जो सबसे पहले कौन सा था, सब पैगोडा बना था, और फोर्थ यहाँ पे सिर्फ एक में ही है, तो बड़ी आसानी से इसका आंसर पकड़ में आता है कि क्या हो जाता है, डी। हंती गुम्मा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है? खारवेल के बारे में इससे जानकारी मिलती है। हाथी गुफा जो अभिलेख है वो किस शासक के बारे में बताता है? खारवेल शासक के बारे में बताता है, ठीक है। कलिंग का शासक था खारवेल और जो अशोक के साथ में कलिंग का युद्ध होता है उसी से रिलेटेड ये है यहाँ पे, ठीक है। कलिंग का शासक था Kharavela. Next question, next question seventeen, जिसमें से क्या पूछा है कि आपको वही कथन और कारण दिए गए और आपको बताने कि सही है या कनेक्शन करता है नहीं करता है। 1946 में मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी। पहले जो मुस्लिम लीग थी उसने कहा कि कैबिनेट मिशन जो है उसके लिए स्वीकृति दे दी थी और बाद में क्या हुआ, इसको वापस ले ली थी, ठीक है। स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है कि ऐसा हुआ था। इसका कारण क्या था, 1946 में गठित अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हो गई थी, ठीक है। ये इसका कारण नहीं है।
ठीक है ना, इसका कारण जो है वो ये नहीं कि वापस इस वजह से नहीं ले ली थी, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, कथन और कारण, ठीक है, वो दोनों सही है कि ये भी सही है, बिल्कुल स्टेटमेंट तो ये सही है, लेकिन इसका रीजन सही नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका जो आंसर होना चाहिए ना वो ये होएगा, कथन सही है, ठीक है, और कारण भी बिल्कुल सही है, लेकिन इसकी सही व्याख्या नहीं करता क्योंकि रीजन इसका ये नहीं था। स्टेटमेंट बिल्कुल जो है वो ये बिल्कुल सही है, लेकिन ये क्या है कि ये रीजन नहीं था, रीजन इसका कुछ और था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? बागोरा बड़ा इजी क्वेश्चन है, हिस्ट्री इंडस वैली से थोड़ा सा आगे चलते ही बागोरा आ जाता है। ओके, निम्नलिखित युग्म में से कौन सही सम्मिलित नहीं है? तो अदीना मस्जिद है वो सही नहीं है, ये मांडू में नहीं है। ओके, इसके बाद में निम्नलिखित युग्म में से कौन सही सम्मिलित नहीं है? ध्रुवदास भगत नामावली बिल्कुल सही है, नाभादास भगतमाल बिल्कुल सही है, रसखान रसिक प्रिया ये सही नहीं है, ठीक है, उस्मान चित्रावली ये भी सही है। तो यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, C is the right answer. Twenty जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन में देखो कुछ घटनाएं आपको दी गई हैं, इस तरह के क्वेश्चन की तो आप बिल्कुल कल्पना कर सकते हो, सोच के जा सकते हो कि हाँ यार ये क्वेश्चन तो पूछा जाना है। कुछ आपको घटनाएं दी गई हैं और इनमें से पूछा है कि इनमें से कौन सी पहले आएगी और कौन सी उसके बाद में आएगी, तो इनको क्या करना है, अपने को सही से सेट करना है। तो देखो जो हंटर आयोग था, सबसे पहले इन्होंने क्या दे रखा है हमारे पास में, सबसे पहले दे रखा है हंटर आयोग। तो हंटर आयोग जो आया था वो आया था अठारह सौ बयासी में। इसके बाद में सेल्डर आयोग है, जो सेल्डर आयोग आया था वो आया था 1917 में। इसके बाद में वुड डिस्पैच है, जो वुड डिस्पैच है वो हमारे पास में आया था अठारह सौ चौरासी में। इसके बाद में सार्जेंट योजना है, और जो सार्जेंट, सार्जेंट योजना थी वो आई थी 1944 में। तो ये सभी की डेट्स हमारे पास में आ गई है। जो इसमें सबसे बाद में आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, डी आना चाहिए। तो डी के अकॉर्डिंग देखो आंसर ये तीन बनते हैं, लेकिन सबसे पहले इनमें से कौन सा आना चाहिए, सबसे पहले आना चाहिए ए। तो यहाँ पे ए सिर्फ इसी में है और A C is the right answer. इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभिनव भारत समाज की स्थापना किसने की थी? ठीक है, पूरा आंसर आपको पूरे ऑप्शन नहीं दिख रहे, लेकिन राइट आंसर यहीं पे मिल जाता है आपको, विनायक दामोदर सावरकर। इनके बारे में काफ़ी पूछा जाता है, तो बड़ा ईजी क्वेश्चन है ये भी, ठीक है, यहाँ पे कुछ है नहीं स्पेशल। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है जिसमें क्या पूछ रहा है कि कुछ आपको विद्रोह दिए गए हैं और ल्यूसेंट में बड़ी आसानी से यार ये मिल जाता है, ठीक है, और हर जगह मिल जाता है, not only in Lucent. तो संथाल विद्रोह बिल्कुल सही है, कोल भी सही है, खासी सही है, अहोम यहाँ पे जो है वो क्या है, गलत है, यहाँ पे अहोम का गलत है। ओके, अहोम का हो जाएगा नाइनटीन एटीन फोर्टीन, ठीक है ना, एटीन फोर्टीन हो जाएगा अहोम का, 1915 यहाँ पे नहीं है। इसके बाद में कौन सा भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जोंग गरसोप्पा जिसको कहते हैं, ठीक है, यही बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ट्वेंटी फिफ्थ, पच्चीसवां क्वेश्चन, वनस्पति जलवायु का सही सूचक है, यह कथन संबंधित है, टिवार्था का है ये क्वेश्चन, ठीक है ना, टिवार्था और थॉर्नवेट और कोपेन, इन सभी ने क्या किया है कि जो है जलवायु का अलग अलग तरह से इन्होंने वर्गीकरण किया है। थॉर्नवेट का क्या था, तापमान, थॉर्नवेट क्या कहता है, तापमान के अकॉर्डिंग बताता है, और कोपेन क्या बताता है, कोपेन बताता है वर्षा के अकॉर्डिंग, ठीक है। टिवार्था जो है वो क्या बताता है, वनस्पति के अकॉर्डिंग बताता है, तो वनस्पति यहाँ पे इज द राइट आंसर, ठीक है। स्टैम्प के बारे में कुछ नहीं है, जो इन्होंने तीनों ने ही क्या किया है, जलवायु का वर्गीकरण किया।
निम्नलिखित देशों में किसमें से पंपास घास पाई जाती है? तो पंपास घास पाई जाती है अर्जेंटीना में, ठीक है। देखो ब्राजील, इसको आप इस तरह से भी याद रख सकते हो कि एक और घास का नाम यहाँ पे क्या है, कंपास है, और कंपास कहाँ पे पाई जाती है? ब्राजील में, ठीक है। और ब्राजील क्या है कि फुटबॉल की चैंपियन टीम है, फुटबॉल की क्या है, चैंपियन टीम है। अब ये चैंपियन टीम इसलिए क्योंकि ये कम पास करती है, यानी कि फुटबॉल को क्या करती है, कम पास करती है, और क्या करती है, कम पास करने के अलावा ज़्यादा से ज़्यादा क्या करती है, गोल करती है। तो इस तरह से आप इसको एक थोड़ा सा एक ट्रिक बना सकते हैं। नेक्स्ट है ट्वेंटी सेवन, जिसमें पूछा है कि कुछ आपको इधर मरुस्थल दिए गए हैं, डेजर्ट दिए गए हैं, और इधर कुछ कंट्रीज दी गई है। ओके, तो सोनोरन जो है बिल्कुल सही है, तकला मकान चीन में सही है, कराकुरम तुर्कमेनिस्तान में सही है, गिब्सन, गिब्सन यहाँ पे सही नहीं है, ये गिब्सन है जो है वो ऑस्ट्रेलिया में है। गिब्सन कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। Okay, Gibson, Great Sandy, Victoria, ये सभी कहाँ पे है? ये है ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange the following the coffee producing countries decreasing order in their coffee production, कि आपको क्या करना है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में इनको सेट करना है। अब कई लोगों ने देखो देखते ही इसको कैसे कर दिया कि सिर्फ ये पूछा कि यार कॉफ़ी वाले जो कंट्रीज हैं उनको सेट करना है, और इन्होंने किस तरह से सेट कर दिया इनको, ब्राज़ील के अकॉर्डिंग कर दिया कि यार ब्राज़ील में कहवा और कॉफ़ी सबसे ज़्यादा होती है, तो इस तरह से इनको सेट कर दिया। इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो इंडोनेशिया में कॉफ़ी कम होती है सबसे, और यहाँ से डी सी बी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या पूछा है, how much the maritime distance between India and the Europe was reduce after the construction of the Suez Canal, कि स्वेज जो नहर बनी उसके बाद में इंडिया और यूरोप के बीच में कितनी दूरी कम हो गई थी, सात हज़ार किलोमीटर्स यहाँ पे कम हो गए थे, ठीक है। शॉर्टकट एक तरह से बन गया था। अफ्रीका के बिल्कुल जिस तरह से ये एक तरह से पूरा जो देश है वो अफ्रीका था, ठीक है, और यहाँ पे ऊपर की तरफ ये यूरोप है इस तरह से, और यहाँ पे जो था वो भूमध्य सी था, ठीक है। अब पहले क्या होना पड़ता था कि यूरोप के लोगों को इस तरफ से आना पड़ता था यहाँ पे, ठीक है, और इंडिया जाने के लिए यहाँ पे इंडिया था, तो इस तरफ आना पड़ता था हमारे प्यारे भारत के लिए। इसके बाद में स्वेज कैनाल यहाँ पे बनती है तो यहाँ से डायरेक्ट इंडिया आने लग गए। तो ये रूट जो था वो स्वेज कैनाल के कारण कम हो गया, जो सात हज़ार किलोमीटर्स का था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी क्वेश्चन, जिसमें से क्या पूछा है कि अरेंज द फॉलोइंग इंडियन जो meteorological headquarters in the chronological order in their establishment of the select your correct answer from the course given below. क्या करना है कि यहाँ पे कुछ मौसम मुख्यालय दिए गए हैं आपको, और उनको कहा है कि इनकी स्थापना को आपको कलाक्रम के अनुसार बताना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे जो बना था वो बना था कलकत्ता में, इसके बाद में जो बना था सेकंड वो बना था शिमला में, थर्ड हमारा बना था पुणे में, और लास्ट में फोर्थ में अभी बना है हाल ही में, मतलब कि कुछ वर्षों पहले आज़ादी के बाद में जो बना है न्यू दिल्ली में, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा सबसे पहले, और बी यहाँ पे भी सही है और यहाँ पे भी सही है, लेकिन लास्ट वाला जो लेके आना है ए लेके आना, D is the correct answer.
आगे पूछा है कि यार काली मिट्टी के बारे में कुछ क्वेश्चन है तो देखो काली मिट्टी के बारे में क्या क्वेश्चन है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? काली मिट्टी को स्थानीय भाषा में रेगुर कहा जाता है, बिल्कुल कहा जाता है। क्रेब्स के सही नहीं है आपको बताना है, ये आप ध्यान में रखें क्वेश्चन में कि क्या यस पूछा है या नो पूछा है। क्रेब्स के अनुसार रेगुर मिट्टी की अनिवार्य रूप से एक परिक्रम मिट्टी होती है, बिल्कुल सही है, ये भी स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट भी सही है। काली मिट्टी में आर्द्रता, नमी धारण करने की उच्च क्षमता होती है, हाँ तो बिल्कुल होती है, इसमें पानी जो क्षमता है वो ज़्यादा होती है। काली मिट्टी हिमालय क्षेत्र में पाई जाती है, काली मिट्टी हिमालय क्षेत्र में नहीं पाई जाती है, ये क्या है, गलत आंसर है। इसके बाद में बड़ा इजी क्वेश्चन, आप ऐसे क्वेश्चन को तो सोच भी नहीं सकते शायद, है ना, कि ऐसा भी कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्या। मैकमोहन रेखा इंडिया और चीन के बारे में, ठीक है। निम्नलिखित में से नदियों में किसे मुहाने पर पक्षी के पंजे की आकृति बनी हुई है? बाकी के दो ऑप्शन कट गए हैं, लेकिन इसका जो राइट आंसर है वो है डेन्यूब, ठीक है। क्या राइट आंसर क्या है? Danube. Okay, next question thirty four, thirty four क्या कह रहा है? Natural growth of population is the outcome which the following, कि आपको जो जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि है निम्न में से किसका परिणाम है? तो अशोधित जन्म दर, ठीक है, अशोधित मृत्यु दर है, अघोषित जो मृत्यु दर है वो है, प्रव्रजन, प्रव्रजन नहीं हो सकता और विवाह इसका नहीं हो सकता क्योंकि जनसंख्या थोड़ी बहुत तो इसके कारण बढ़ेगी। ए और B is the right answer, ठीक है ना, ये दोनों नहीं है। थर्टी फाइव, थर्टी फाइव क्या कहता है? निम्न में से किसके द्वारा मानव विकास सूचकांक एच डी आई सर्वप्रथम विकसित किया गया था? तो यूएनडीपी द्वारा ही विकसित किया गया था और आज भी यूएनडीपी इसको क्या कर सकता है, आज भी इसको यूएनडीपी ही निकालता है। थर्टी सिक्स क्या कहता है? Which of the following is the largest rural employment programme in the India? MNREGA सब जानते हैं कि मनरेगा क्या है, इसमें सबसे बड़ी जो है बेरोजगारी दूर करने की सबसे बड़ी स्कीम है गांव में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा लोरेंज वक्र द्वारा अपनाया जाता है? ठीक है, तो आय की विषमता ये बताता है हमें। लोरेंज वक्र क्या बताता है? आय की विषमता बताता है। अशिक्षा के बारे में कुछ नहीं होता, जनसंख्या वृद्धि के बारे में होता है वो लोफेज होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? निम्नलिखित राज्यों में से कौन आर्थिक दृष्टि से सबसे ऊपर है लेकिन लिंगानुपात के आधार पर सबसे कम है? लिंगानुपात के आधार पर सबसे कम कौन सा? हरियाणा। और आर्थिक जो है इकोनॉमिकली ये बड़ा स्ट्रॉन्ग है, दिल्ली के पास में एनसीआर में है, तो इस वजह से ये क्या है, ज़्यादा यहाँ पे इनकम है। थर्टी नाइन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Which of the following taxes in the levied by the gram panchayat के ग्राम पंचायत के द्वारा कौन सा टैक्स लगाया जा सकता है? बिक्री कर नहीं लगाया जा सकता, भू राजस्व कर नहीं लगाया जा सकता, स्थानीय मेलों पर कर लगाया जा सकता है, ठीक है। जो स्थानीय मेले होते हैं उन पर कर कौन लगा सकता है? जो ग्राम पंचायत है वो लगा सकती है। इसके बाद में in the India which of the following five year plans was launched with a focus on the sustainable growth? तो सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए जो थी बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी, अभी कंप्लीट हुई है बारहवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक है। नेक्स्ट क्या कह रहा है? उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से किसे स्मार्ट सिटी विकास कार्यक्रम के विकास के लिए केंद्रीय सरकार ने नहीं चुना है? गाजियाबाद, गाजियाबाद को नहीं चुना है, ठीक है ना, क्योंकि ऑलरेडी एनसीआर में ही है तो वहाँ इसको इस तरह से डेवलपमेंट कर लेंगे, गाजियाबाद को नहीं चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? What is the current total fertility rate in the India according to the national family health survey N H N F H S के अकॉर्डिंग जो है वो फर्टिलिटी रेट क्या है? 2.4, ठीक है, 2.4 is the correct.
नेक्स्ट क्या कह रहा है? Which of the following committee was setup in the India identification of the BPL families in urban area इसका जो है हासिम कमेटी। वैसे इसका तेंदुलकर कमेटी था, लेकिन तेंदुलकर कमेटी ने तो क्या किया था, जो गरीबी के बारे में बताया था कि गरीबी रेखा के नीचे जो लोग हैं उनके बारे में बताया था। इसमें रूरल और जो अर्बन थे दोनों थे, लेकिन जो हाशिम कमेटी है उसमें ये सिर्फ बताया गया था किसके लिए, जो है अर्बन एरियाज के लिए, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। India state of forest report, ठीक है, तो 2017 के अकॉर्डिंग देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत वनों के अंतर्गत है? ये बड़ा देखो कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर तो वैसे सी होना चाहिए, सी होना क्या चाहिए, सी ही है, लेकिन इसमें देखो दो चीज़ें आती है, एक तो आती है वन प्रतिशत, एक और आता है वन व वृक्ष, दोनों मिला के आते हैं, तब इसका आंसर हो जाएगा 23, लेकिन 23 नहीं है, यहाँ पे सिर्फ वन पूछा है, twenty one is the right answer. Confuse नहीं होना है बिल्कुल भी, बस आपको ये देखना है कि पूछा क्या है और हमें बताना क्या है। 45 बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? 1972, बड़ा इजी क्वेश्चन है। इसके बाद में निम्नलिखित में से मानव जनित जीवोम का एक उदाहरण है। अब देखो मानव जनित मतलब कि यहाँ पे कि ह्यूमन बींग्स कुछ एक्टिविटी करते हैं, उसके कारण यहाँ पे एक जीवोम बन जाता है, वो कौन सा है? जल तंत्र नहीं हो सकता क्योंकि इसमें कोई रोल नहीं होता, वर्षावन नहीं हो सकता, इसमें भी कोई रोल नहीं होता, घास के मैदान ऑटोमेटिक है सब कुछ, फसली भूमि यहाँ पे है। देखो फसली भूमि ये कोई जमीन है, ठीक है ना, ये कोई लैंड पार्ट है जिसपे क्या करता है मानव, क्या करता है कृषि करता है, कृषि करता है तो यहाँ पे पेड़ पौधे सॉरी जीव जंतु जो हैं यहाँ पे इस फसल से क्या अपना भोजन बनाते हैं, और यहाँ पे फिर उन कीटों को, वो कीट क्या कहते हैं, कीट जो हैं वो फसलों को खाएंगे, ठीक है। देखो आपको इस तरह से समझना है कि मानव क्या बोता है, फसल बोता है, इन फसलों को कौन खाएगा, कीट खाएंगे, इन कीटों को कौन खाएगा, जो छोटे मोटे पक्षी हैं वो खाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या बन जाएगा, एक जीवन बन जाएगा, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रहता है? अगर इंडिया पूछा होता तो यहाँ पे ऊंट हो जाता, लेकिन ऊंट नहीं है क्योंकि इंडिया नहीं पूछा, इसने सिर्फ कुछ नहीं पूछा, डायरेक्टली पूछा कि ओपन पूछा है, तो फिर इसका राइट आंसर है कंगारू चूहा, जो यू ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ठीक है। भारत का प्रथम national centre for and marine जो बायोडाइवर्सिटी है वो कहाँ पे है, ठीक है, Jamnagar is the right answer, Jamnagar यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो डचीगम राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? कस्तूरी मृग पहला ही राइट है इसमें। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 जो है मई को, 22 मई is the right answer. निम्नलिखित में से कौन मृदा से संबंधित है? एडेफिक मृदा से संबंधित है, ठीक है, क्लाइमेटिक नहीं है और बायोटिक भी नहीं है, टोपोग्राफी भी नहीं है। टोपोग्राफी, हाँ, निम्नलिखित में से किसे ओजोन की सर्वाधिक सांद्रता मिलती है? इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा troposphere, A is the right answer. तो ये था देखो 52 क्वेश्चन तक का जो एक आंसर की, और कुछ देर बाद में हम बाकी का एक और पार्ट है ना जो है थोड़ी देर में अपलोड करेंगे, आप इसको देखें और लाइक ज़रूर से करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें बाकी के जो जितने भी आपको आंसर्स हैं वो देखने के लिए, ठीक है। Thank you, all the best.